How to turn on or off network automatically select option in android phone स्वागते दोस्ताँ आप सुभी को टिकी राच YouTube चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल पर automatically select network जो आपका option होता है यानि कि यहाँ पर हमारे मोबाइल में automatically select network या फिर network searching का जो option होता है उसे आप कैसे enable या disable कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उसका complete settings आपको कैसे करना है वो details में मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो के साथ में बने रहीएगा और साथी साथ चैनल को subscribe करके bell icon को भी दबा दीजिगा तो यहां पे देखिए दोस्तों आपको क्या करना है सबसे पहले जाना है अपने mobile के settings पे settings पे जाने के बाद में दोस्तों यहां पे आपको जाना है dual sim and cellular network पे उसके बाद आपको sim card select करना है जिस sim card पे आप यह settings करना चाहते है उसके बाद आपको एकदम नीचे career का option दिखाए देगा simply यहां पे click कर दीजेगा अभी आप देख सकते है automatically select आपको यहां पे show हो रहा है तो इससे आपको यहां से आप बंद कर सकते है इसे ठीक है off कर दीजेगा अभी बंद करने के बाद में क्या होता है दिखिए बंद करने के बाद में आपको यहां पे manually network जो है वो select करना होता है वरना आपका sim card का network काम नहीं करेगा ठीक है तो यहां पे यदि आपका कुछ problem आ रहा है network से regarding तब आप इसे automatically है तो बंद करके आप यहां पे manual network जो शो होगा वो select करके वो network का अस्तमाल कर सकते हैं लेकिन वो network यहां पर देख सकते हैं तो आपको यहां पर देख सकते हैं चार network आपको दिया गया है तो यहां पर मैंने एरटल इंडिया सेलेक कर लिया ठीक है एरटल इंडिया सेलेक कर लिया यह network registered हो जाएगा लेकिन जो tower अभी नजदिक मुझे यह पकड़ रहा है वही network मुझे शो होगा और तब तक ही काम करेगा जब तक मैं वो tower के नजदिक रहूं ठीक है यही मों tower से कहीं दूर चला जाता हूं तो वो network मेरे मोबाल में काम नहीं करेगा तो यह limited है यदि आप घर में बेठे हो और कोई network आपको बढ़िया से काम करता है तो वो आप यहां पर select कर सकते हो वरना दोस्तों यदि आपका network जो है यदि आप जो है automatically the network service you choose is unavailable देखा आपने तो मैंने आपको बताया कि यह अभी छुट चु कार्ड automatically वो detect करके वो connected हो जाता है ठीक है तो दोस्तों यह था complete settings उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for watching